मेरे प्रिय मित्रों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे राम का प्रभाव इस विषय पर कुछ बातें करने जा रहा हूं, लेकिन मेरी बातों के जो आधार होंगे वे केवल सांकेतिक होंगे। सांकेतिक कहने का मतलब कि आपको इसके किन किन कोणों को लेकर के और उन पर नोट्स छोटे छोटे बना लेने चाहिए या थोड़ा बहुत पढ़ लेना चाहिए। लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी बात की शुरुआत करूं, मैं स्पष्ट करना चाहूंगा कि जो अभी मैं आपको विषय बताऊंगा या यूं कह लीजिए कि जो छोटे छोटे टॉपिक बताऊंगा, उन पर आपको पीएचडी नहीं करनी है। अगर हम मुख्य परीक्षा की बात लें तो कितने शब्दों में आपको एक उत्तर लिखना होता है? कम से कम डेढ़ सौ शब्द और अधिक से अधिक ढाई सौ शब्द। अगर आप उन पर पीएचडी करने लगेंगे तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि परीक्षा हॉल में जो ज्यादा जानकारी है आपके लिए अपच होने का काम करेगी, अपच हो जाएगी। फिर पता लगा कि मुख्य बातें छूट गई हैं और जो सामान्य सी बातें थी वे मुख्य बात बनकर आपके आंसर में आ गई हैं। इसलिए बहुत ही सॉलिड तरीके से अपने नोट्स तैयार करें और मुझे लगता है कि एक सिविल सर्विस परीक्षा की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के अंदर ये जानकारी होनी चाहिए कि किसी भी टॉपिक में कौन-कौन सी बातें ऐसी होती हैं जिन्हें आप सॉलिड मानेंगे, जिन्हें आप सामान्य श्रेणी का मानेंगे। इसलिए सतर्क रहें कि आपको बहुत ज्यादा विस्तार में नहीं जाना है, राइट। जब भी आप राम के बारे में किसी से बातचीत करें या डिस्कस करें तो देखिए आपके पास बिल्कुल तीन आधार हैं, इसे आप ध्यान से सुन लें। मैं बातचीत करने की बात कर रहा हूं। परीक्षा की दृष्टि से जब राम कथा के प्रभाव की आप तैयारी करेंगे तो उसमें फिर राम को लेकर के चलेंगे। राम चाहे राम कथा की बात हो, चाहे राम के व्यक्तित्व की बात हो, फिर हम कंप्लीट लेकर के चलेंगे। कंप्लीट लेकर के चलेंगे कहने का मतलब है कि राम पर जो कुछ भी लिखा गया है, अलग अलग रचनाकारों ने अलग अलग रूप में लिखा है। मूलभूत तत्व वही है, जड़ वही है, राम कथा ही है, लेकिन उनके विश्लेषण का आधार, राम को देखने की जो दृष्टि है वो अलग अलग रही है। तो आप सबको लेकर के चलिए, वह एक अलग बात है, पहला। दूसरा जो है, राम कथा के जो सूत्र मिलते हैं, जो बीज हैं, याद रखिए वो Valmiki Ramayan में है। राम के चरित्र को लेकर के जो पहला ग्रंथ हमारे सामने आया है वह है valmiki का रामायण। उसमें जो राम का चित्रण है वो थोड़े से अलग तरीके से है। और इसके बाद राम के चरित्र को जनमानस के अंदर उतार देने का जो एक ऐतिहासिक काम किया है, जो विलक्षण काम किया है, वह किया है Tulsidaas जी ने, गोस्वामी Tulsidaas जी ने, और उनकी रचना का नाम है ramcharit manas. ramcharit manas के राम और valmiki के राम, इन दोनों के चरित्र में बहुत फर्क है। यहां तक कि सीता, हनुमान, जो भी मूलभूत चरित्र हैं, उनके चरित्रों में काफी फर्क है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कोई विरोधाभास खड़ा हो जाए, ऐसा नहीं है। होता यह है कि प्रसंग एक ही है, लेकिन उसमें जो चरित्रों के जो रिएक्शंस हैं, जो संवाद हैं, जो घटनाएं घटित होती हैं, वो थोड़े से अलग अलग हो गए हैं। इसीलिए जब आप बात करें तो आप बिल्कुल इस बारे में सतर्क रहें कि आप Valmiki Ramayan को लेकर के बात कर रहे हैं या ramcharit manas को लेकर के बात कर रहे हैं। जैसे जब आप valmiki Ramayan पढ़ेंगे तो पता लगेगा उसमें सीता के वनवास की कथा है, लेकिन ramcharit manas में वो नहीं है, है ना। तो ये स्पष्टता आपके मस्तिष्क में होनी चाहिए, ठीक है। अब मैं इस पर आता हूं कि क्या प्रभाव राम का भारत पर पड़ा है, केवल भारत पर ही नहीं बल्कि विश्व पर भी पड़ा है। जैसा कि मैंने शुरू में कहा, मैं आपको केवल तथ्य बता रहा हूं, यहां इतना समय नहीं है कि मैं इनके एक-एक बिंदुओं को लेकर के विस्तार से जा सकूं। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि यदि ये बातें आप तक पहुंच जाती हैं फिर तैयारी करने में आपको बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। मैं जिनकी बातें करने जा रहा हूं इन पर बहुत सारी सामग्रियां ऑलरेडी उपलब्ध हैं, आपको कोई बहुत ज्यादा परेशानी नहीं होगी, बहुत ज्यादा जद्दोजहद करना नहीं पड़ेगा, बस सिर्फ सतर्क रहिए और इन पर थोड़ी सी तैयारी कर लीजिए। सबसे बड़ी बात है कि जो राम हैं वो, जैसा कि मैंने अभी कहा कि हमारी चेतना में रच बस गए हैं। मैं हृदय की बात नहीं कर रहा हूं, हृदय सम्राट तो वो हैं ही, वो हमारी आस्था के विषय हैं, आस्था के आधार हैं, इसलिए हम उन्हें पूजते हैं। मैं चेतना की बात कर रहा हूं। जब कोई हमारी चेतना में रच बस जाता है तो हमारे जीवन में उतरने लगती हैं वो चीजें, और राम हमारे जीवन में उतर चुके हैं, उतरते रहेंगे, हम नहीं जानते कब तक उतरते रहेंगे, शायद अनंत काल तक उतरते रहेंगे। कैसे उतरते हैं? आप हमारे परिवार की मर्यादाओं को देखिए कि हम एक अच्छा परिवार किसे कहते हैं, तो पता लगेगा कि वो राम का परिवार है। चाहे पिता पुत्र के बीच के संबंध हो, पति पत्नी के बीच के संबंध हो, भाई भाई के संबंध हो, और यहां तक कि शासक और शासित के संबंध हो, जिसे आप कह सकते हैं राजा और प्रजा के संबंध हो। मतलब एक पारिवारिक जीवन के और यहां तक कि सामाजिक जीवन के जितने भी संबंध हो सकते हैं, उन सारे संबंधों के बारे में राम ने बहुत अद्भुत मर्यादाएं स्थापित की हैं। इसीलिए कल्पना करके देखिए कि भारत ने राम को क्या कहा, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, यानी कि वो पुरुष ही हैं लेकिन सामान्य पुरुष नहीं हैं, पुरुषों में उत्तम है। वो कौन सा तत्व था, वो कौन सा गुण था जिस गुण ने उन्हें पुरुषों में उत्तम बना दिया? वो है मर्यादाएं। तो उन्होंने समाज में आदर्शतम मर्यादाएं स्थापित की। फिर जो सामाजिक जीवन होता है उसमें त्याग का क्या महत्व है, सबके प्रति समान दृष्टि का क्या महत्व है, कैसे एक सामूहिकता को लेकर के चला जाना चाहिए। तो ऐसे ढेर सारे तत्व गुण जीवन जीने के, आप कह लीजिए कि सूत्र, फार्मूले, मंत्र राम के चरित्र में मिलते हैं। ये इसका एक पक्ष हो गया। दूसरा पक्ष है परंपराओं का। हमारे लोक जीवन में आप देखिए कि राम कितने घुल मिल गए हैं, लगता ही नहीं है कि वो कोई अलग है। ये बहुत अद्भुत बात है कि ईश्वर आपको लगे ही नहीं कि वो अलग है। दुल्हा दुल्हन बैठे हुए हैं तो दुल्हा को कहा जा रहा है कि ये राम है और दुल्हन सीता है। आप कल्पना कर सकते हैं। लोकतांत्रिक रूप देखिए, दुल्हा और दुल्हन राम और सीता के उस समय गीत गाए जा रहे हैं। जो बच्चा पैदा हुआ है तो पता लगा है कि बच्चे के होने पर जो उत्सव गीत गाए जा रहे हैं, जो प्रशंसा के गीत गाए जा रहे हैं, वहां भी राम है। राम कहाँ नहीं है? हमारे कितने उत्सवों में राम शामिल हैं, परंपराओं में राम शामिल हैं, रंगोली में राम शामिल हैं।
सोच करके देखिए, लोक जीवन कलाओं के रूप में आप देख लीजिए। मुझे नहीं लगता है कि जितनी भी कलाएं हैं, कोई भी ऐसी कला होगी जिसमें राम न उकेरे जाते हों, जहां राम मौजूद न हो। आप नृत्य को ले लीजिए, आप नृत्य में शास्त्रीय नृत्य से लेकर के आप लोक नृत्य तक चले जाइए, राम की कथाओं पर नृत्य हो रहे हैं। आप चाहे भरतनाट्यम को देख लीजिए, कुचिपुड़ी को देख लीजिए, मोहिनीअट्टम को देख लीजिए, कथकली को देख लीजिए, राम की कथाएं वहां हैं। लोकमंच देख लीजिए, रामलीला की शुरुआत करने वाले गोस्वामी Tulsidaas जी ही माने जाते हैं। उन्होंने रामलीला की शुरुआत की और उस रामलीला ने राम को जन जन तक पहुंचा दिया। ये 500 साल पहले की बात है, सोच करके देखिए, ऑलमोस्ट 500 इयर्स पहले की बात है। और उतने ही गहरे उतरते चले गए राम। गांव की रामलीलाएं हैं, शहरों की रामलीलाएं हैं और यहां तक कि दुनिया की रामलीलाएं हैं। जहां जहां भी भारतीय हैं और भारतीय न भी हों तो जहां जहां भी राम पहुंचे हैं वहां की रामलीलाएं अपनी हैं, वहां के अपने राम हैं। वहां के मंदिरों में आपको राम दिखाई दे जाएंगे, वहां के नगरों के नाम में आपको राम की छाप दिखाई दी जाएगी। थाईलैंड जब हम लोग गए थे तो वहां एक नगर का नाम ही है Ayodhya, वहां Ayodhya कहते हैं, वहां राम है। वहां का जो राजमहल है, उन राजमहल की दीवारों पर राम की कथाओं का चित्रण है। ये तो विदेशों की बात है। और भारत में तो आपको जगह जगह राम की कथाएं उकेरी हुई मिल जाएंगी। आप हम्पी के मंदिर में, जिसे किष्किंधा भी कहा जाता है, हम्पी में चले जाइए, वहां है चोल चालुक्य के जो शासक, मैं दक्षिण भारत की बात जानबूझ करके यहाँ कह रहा हूं, चोल चालुक्य ने जो मंदिर बनवाए हैं वहां आपको राम की कथाएं मिल जाएंगी। अंगोरवाट चले जाइए आप, वहां आपको अंगोरवाट के मंदिर में आपको राम कथा, कहाँ नहीं है राम, रामलीलाएं हो रही हैं। चित्रकला में राम है। साहित्य तो राम के बिना आप ये कह लीजिए कि अधूरा ही है। भारतीय साहित्य की आप कल्पना ही नहीं कर सकते, चाहे वह हिंदी का साहित्य हो, फिर चाहे वह हमारे क्षेत्रीय भाषाओं का साहित्य हो। शायद ही कोई भाषा ऐसी होगी जिस भाषा में राम कथा नहीं लिखी गई हो। और संगीत का तो कहना ही क्या है, संगीत में तो राम है, कीर्तन में राम है, जन जन में राम है। जब मिलते हैं आपस में तो कहा जाता है कि जय राम जी की, राम राम जी। और यहां तक कि जब मनुष्य को अंतिम विदाई दी जाती है तो उस समय भी ये कहा जाता है राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है। Gandhiji के अंतिम शब्द क्या थे, सोच करके देखिए कि राम उनके अंदर कितने गहरे बसे होंगे कि गोली लगने के बाद अंतिम शब्द जो उनके मुंह से निकलते हैं वे शब्द हैं हे राम। अंतिम क्षण के शब्द इस तरह से नहीं निकल सकते तब तक जब तक कि वह नाम, वह स्वरूप, वह चरित्र, वह आस्था हमारी चेतना के बहुत गहरे न उतर गया हो। हो सकता है कि सबकॉन्शियस माइंड के अंदर भी कोई एक दूसरा माइंड होता हो जब तक वह नाम वहां तक समा नहीं गया हो। तो दोस्तों, ये मैंने थोड़े से आपको संकेत भर दिए हैं।
अलग अलग क्षेत्रों की मैंने चर्चा की है। गीत, लोकमंच, चित्रकला, मूर्तिकला, साहित्य, संगीत, नृत्यकला, विदेशों में राम, इनकी बस थोड़ी थोड़ी तैयारियां आप कर लें। उदाहरण देने के लिए बस दो दो चार चार रेफरेंसेस आपके अगर दिमाग में आ जाएंगे तो आपका जो उत्तर है वो बहुत ठोस तरीके का बन सकेगा। तो दोस्तों, इस विषय के बारे में अब बस इतना ही। और अंत में आप सभी को इस बात की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं कि आप सब राम लला के pranpratishtha समारोह के उस दौर के साक्षी बन रहे हैं। इसी के साथ ही अब आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को समाप्त कर रहा हूं। नमस्कार।